नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति यादव। आइए सात बजे की सात बड़ी खबरों पर एक नजर डालते हैं। लोकसभा चुनाव में यूपी के बाहर सीएम योगी की भारी डिमांड को देखते हुए सीएम दूसरे राज्यों में भी जनसभाओं को कर रहे हैं संबोधित। आज आठ अप्रैल को सीएम योगी महाराष्ट्र की वर्धा, भंडारा और नागपुर समेत तीन जनसभाओं को संबोधित कर चुके हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल कमर कस चुकी है। अब पश्चिम यूपी में कांग्रेस सांसद rahulgandhi और समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhileshyadav एक साथ एक मंच पर दिखाई देंगे। ईद के बाद rahulgandhi और akhileshyadav एक बड़ी रैली करेंगे। फिलहाल अभी तक तारीख तय नहीं हुई है। उत्तर प्रदेश के पूर्व पुलिस महानिदेशक विजय कुमार ने अपनी पत्नी के साथ bjp की ली सदस्यता। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक की मौजूदगी में आठ अप्रैल को उनके अलावा समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के भी कई नेता भाजपा में शामिल हुए। I P S Anupama ने भी bjp ज्वाइन कर ली है। bsp की जनसभा में दिखी भारी भीड़। जनसभा को संबोधित करते हुए akhileshyadav पर भड़के akashanand, बोले वो एक एक सीट पर चार चार प्रत्याशी घोषित कर देते हैं, जो तौर तरीके से चुनाव लड़ भी नहीं सकते, अपनी पार्टी नहीं चला सकते, सरकार क्या चलाएंगे। यूपी की गोरखपुर लोकसभा सीट की समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार और टीवी एक्ट्रेस काजल निषाद की हालत स्थिर, डॉक्टरों ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। आपको बता दें कि रविवार देर रात हार्ट अटैक आने के बाद उनकी स्थिति काफी ज्यादा खराब हो गई। मेदांता अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया था। अतीक अहमद के खानदान के एक और फर्जीवाड़े का खुलासा, सत्तर करोड़ का है मामला। जांच के दिए गए आदेश। प्रयागराज पुलिस को मिले कागजातों के मुताबिक प्रयागराज शहर के पुरा मुख्ती थाना क्षेत्र के भीखपुर मेडवारा गांव में स्थित चौरासी सौ चौहत्तर वर्ग जमीन वक्फ प्रॉपर्टी थी। एलविश यादव की मुश्किलें थमने का नहीं ले रही नाम। डिलीट वीडियो और चैट की हुई रिकवरी। फोन भेजे गए लैब। रिकवर डेटा के मुताबिक पार्टियों में सांप मंगवाने के लिए विनय से वर्चुअल नंबर से कॉल किया जाता था। बड़ी बात यह है कि ये वर्चुअल नंबर जिस सर्वर का प्रयोग किया जाता था उसका संबंध चीन से है। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Uttar Pradesh Times.